आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप जो है MyCams App के द्वारा Aditya Birla Sun Life Mutual Fund का जो है पोलियो नंबर हो गया, इसके बाद में amount debit, SIP, open date, maturity date, instalment amount, total आपका instalment, mode of payment, bank name, यानी आप जो है किस तरह से इन सबको जो है चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देख के आप भी जो है MyCams App के द्वारा Aditya Birla Mutual Fund का जो है ये पूरा का पूरा डिटेल जो है चेक करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको जो है MyCams की ऐप को जो है इंस्टॉल कर लेना है। MyCams App के द्वारा आप जो है आदित्य बिरला के अलावा भी बहुत से म्यूचुअल फंडों का जो है यहाँ पर ट्रैक कर सकते हो। तो जैसे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने इसका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद इसमें रजिस्टर का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप न्यू यूजर हो तो रजिस्टर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको इसमें अपना रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लेना है। अगर आप ऑलरेडी आपने इसमें रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो जो लॉगिन का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करके और आप जो है आगे का प्रोसेस कर सकते हो। तो जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया रजिस्टर के ऑप्शन पर, इस तरह के कई ऑप्शन आ जाएंगे। तो इसमें रजिस्टर एंड ट्रांजेक्ट का जो ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ईमेल और पेन नंबर, यानी वो ईमेल और पेन नंबर यहाँ पर इंटर करना है जिनके द्वारा आपने जो है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा हो। यानी आप कोई और पेन नंबर न डाल दे, जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है वही ईमेल और पेन नंबर यहाँ पर इंटर करना है, ताकि ये जो डिटेल जो है पेन नंबर की और जो ईमेल की वो हमारे म्यूचुअल फंड के साथ और MyCams App के साथ जो है मैच हो जाए। तो इसमें जो है रजिस्ट्रेशन का बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है, इजी प्रोसीजर है। जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद में लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको ईमेल डाल देना है और आपका पासवर्ड जो आपने सेट किया था रजिस्ट्रेशन के समय वो डाल के इसको लॉगिन कर देना है। तो जैसे ही मैं इसको जो है लॉगिन करूँगा, लॉगिन करते ही मेरे सामने जो है नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा और उसमें जो है हमारा जितना भी म्यूचुअल फंड में आप हमने कितना इसमें इन्वेस्ट कर रखा है और एट प्रेजेंट में वैल्यू यानी करंट वैल्यू और इन्वेस्टेड वैल्यू वो हमारे को यहाँ पर शो कर देगा। तो नेक्स्ट पेज इस तरह से नेक्स्ट पेज खोल के शो हो जाएगा। इसमें आपका जितने भी म्यूचुअल फंड है जो इसमें रजिस्टर्ड है म्यूचुअल फंड, उनमें से ही म्यूचुअल फंड होना चाहिए, वो यहाँ पर आपको शो कर देगा। तो इनकी जो है पूरी की पूरी वैल्यू आपको जो है यहाँ पर शो कर देगी। तो आप जो है पहले अपनी वैल्यू को भी चेक करें कि कितना परसेंट रिटर्न दे रहा है, वो भी यहाँ पर शो कर देगा। अभी आप ऊपर की साइड में देख सकते हो, लेफ्ट साइड में जो तीन लाइन बनी हुई है, थ्री लाइन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है, थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही थ्री लाइन के ऊपर आप क्लिक करोगे, क्लिक करते कई सारे ऑप्शन इसमें खुल के शो हो जाएंगे। इसी को पेज को जो है ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। इसमें और भी ऑप्शन के रिगार्डिंग काम हो तो उसके ऊपर आप जो है क्लिक करके और वो भी कर सकते हो। तो पेज को ऊपर की तरफ जैसे ही स्क्रॉल करोगे माई ट्रांजैक्शन का ऑप्शन खुल के शो हो जाएगा। माई ट्रांजैक्शन के ऑप्शन में भी रिसेंट ट्रांजैक्शन, सिस्टमेटिक ट्रांजैक्शन और ट्रांजैक्शन समरी, इसमें भी आपको तीन ऑप्शन जो है शो करेंगे। तो इसमें जो सेकंड ऑप्शन दिया हुआ है सिस्टमेटिक ट्रांजैक्शन, जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है उसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज जो है इसके इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। तो अभी जो है पूरी की पूरी डिटेल मेरे को फिलअप कर लेनी है। तो ये तीन जो है इनको सेलेक्ट करके और इसको जो है फिलअप कर लेनी है। तो सबसे पहले म्यूचुअल फंड नाम, आपका म्यूचुअल फंड जो है वो यहाँ पर म्यूचुअल फंड जो है सेलेक्ट कर लेना। सबसे पहले आपको अपना म्यूचुअल फंड को जो है सेलेक्ट करना है। म्यूचुअल फंड को जो है आपका जो है आदित्य बिरला है, मैं इसमें आदित्य बिरला का बता रहा हूँ। अगर आपका और भी है इसमें 16 या 17 म्यूचुअल फंड लिस्टेड है, उनका हम जो है सब कुछ चेकआउट कर सकते हैं। अभी सेकेंड ऑप्शन है सेलेक्ट ट्रांजेक्शन टाइप, आपका जो है एस I P है, एस टी पी है या एस डब्ल्यू पी है, जो भी है आपको जो है इसमें सेकंड ऑप्शन में आके और ये सेलेक्ट कर लेना है। एस I P है या एस टी पी है, एस डब्ल्यू पी है, यानी जिसमें भी आपने इन्वेस्ट कर रखा है सेलेक्ट कर लेना। तीसरा select transaction status, transaction status में आप pending, active, completed, ceased, pause, यानी आपकी एस I P जो भी है इनमें से एक्टिव है तो एक्टिव, पेंडिंग है तो पेंडिंग। जैसे आप सेलेक्ट करोगे, जैसे मैंने एक्टिव सेलेक्ट किया तो जो एस I P मेरी आदित्य बिरला की एक्टिव एस I P होगी वो इस तरह से यहाँ पर शो कर देगी। तो यहाँ पर जो है देख सकते हो कि Aditya Birla Sun Life Mutual Fund, नीचे पोलियो नंबर और जिसके नाम से पोलियो नंबर होगा वो शो कर देगा। फिर आदित्य बिरला के भी किस फंड में जो है मैंने स्कीम में इन्वेस्ट कर रखा है वो शो कर देगा। कितना रुपये मेरा जो है इसमें जो है हर महीने डिपॉजिट होता है वो शो कर देगा। फिर तारीख शो कर देगा और मेरी इसमें कितनी जो है इंस्टॉलमेंट यानी किस्तें जमा हो गई है और टोटल ये जो है कितने किस्तों की मैंने कर रखी है, ये पूरी की पूरी डिटेल जो है यहाँ पर भी आपको शो कर देगा। तो दोस्तों ये इस तरह से आप जो है अपनी डिटेल भी चेक कर सकते हो। अभी मेरे को पूरी की पूरा डिटेल जो है सब कुछ चेक करने के लिए इसी के ऊपर जो आदित्य बिरला की मेरे को शो हो रखी है इसी के ऊपर मेरे को क्लिक करना है। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा का पूरा ट्रांजैक्शन आईडी, म्यूचुअल फंड नाम, folio name, folio number oblique investor नाम, scheme code oblique scheme, SIP date, frequency, from date to date, instalment amount, total instalment, total amount, last executed date, next instalment date, mode of payment, bank नाम और U R N number. तो यहाँ पर पूरी की पूरी आप जो है डिटेल चेक कर सकते हो। अभी इसमें नीचे और भी ऑप्शन दिया हुआ है, पोज एस I P और कैंसिल एस I P. अगर मान लो आपके पास पैसे नहीं हो, कुछ समय के लिए आप अपनी एस I P को पोज करना चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करके आप अपनी एस I P को जो है कुछ समय के लिए पॉज भी कर सकते हो। या मान लो कि आपको एस I P ही अपनी कैंसिल करनी है तो इसमें जो कैंसिल एस I P का भी ऑप्शन दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक करके और आप अपनी इस एस I P को जो है कैंसिल भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये था मेरा एक जो है Aditya Birla Mutual Fund के रिगार्डिंग छोटा सा वीडियो। फिर भी आपको म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग, किसी भी म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग या MyCams App के रिगार्डिंग या कोई और आपकी क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मेरे से जितना हो सकेगा मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद। Thank you.